खुद से जीतने वालों को मेरा सलाम। 25,000 लोगों पर research करने के बाद Napolean Hill ने पाया कि 30 कारण हैं जिनकी वजह से लोग जीवन में फेल होते हैं। अच्छी एजुकेशन ना मिल पाना या खुद को एजुकेट ना करना, जीवन में पर्पस ना होना, परसिस्टेंस या लगन ना होना, सेक्सुअल इच्छाओं पर कंट्रोल ना होना, इच्छा शक्ति का प्रयोग ना करना। Napolean Hill कहते हैं कि इन कारणों से इंसान हमेशा असफल, असंतुष्ट रहता है, कभी समृद्ध नहीं हो पाता। Napolean Hill कहते हैं कि इन कारणों में से फेल होने का सबसे बड़ा कारण है Lack of Decision, Decision ना ले पाना। Napolean Hill कहते हैं कभी खुद को ऐसी परिस्थिति में मत डालो जहां आप Decision ही ना लो। Decision नहीं लोगे तो एक जगह अटके रहोगे, लाचार महसूस करोगे, तो खुद पर विश्वास नहीं होगा और आपकी इच्छा शक्ति क्षीण होती जाएगी। दूसरी तरफ जब इंसान दृढ़ निश्चय करता है तो एक पल में नया जीवन शुरू कर सकता है, चाहे वो सालों से बीमार और परेशानी क्यों ना हो, जैसे रॉबर्ट डाउनी जूनियर के साथ हुआ। एक Decision आपकी जिंदगी बदल सकता है। 8 साल की उम्र में पहली बार पिता के दोस्त ने मासूम रॉबर्ट डाउनी जूनियर को ड्रग्स फूकने को दिए। विडंबना है, पर आरडीजे के घर और आसपास यही माहौल था। बहुत छोटी उम्र में आरडीजे नशे के चंगुल में फंस गए और 30 साल की उम्र तक रॉबर्ट डाउनी जूनियर नशे की आदत से जूझते रहे। उनका करियर, उनका जीवन इसी आदत में खत्म होता जा रहा था। फिर एक सुबह रॉबर्ट डाउनी जूनियर ने नशे में उल्टी की। उस दिन उन्हें लगा कि अब मैं जिंदा नहीं बचूंगा। उस अनुभव के दौरान ही, उस बेचैनी के बीच ही रॉबर्ट डाउनी जूनियर ने डिसाइड किया कि अब मैं अपने जीवन को नर्क नहीं बनाऊंगा। मैं कभी खुद को ऐसी परिस्थिति में नहीं डालूंगा जहां मैं पूरी तरह लाचार हो जाऊं। उसी समय उन्होंने सारे ड्रग्स समुद्र में बहा दिए। उस निर्णय ने रॉबर्ट डाउनी जूनियर का जीवन बदल दिया, क्योंकि उसके बाद उन्होंने जीवन में कभी ड्रग्स हाथ नहीं लगाए। निश्चय एक शक्ति है। दृढ़ निश्चय हमारे अंदर कल्पना शक्ति और इच्छा शक्ति दोनों को चैनलाइज करता है। हमारा आत्मविश्वास जगता है, इसलिए हम एक Decision से जीवन की दिशा मोड़ सकते हैं, जीवन में मोमेंटम पैदा कर सकते हैं। Napolean Hill कहते हैं कि जितनी भी क्रांति, रेवोल्यूशन और स्वतंत्रता संग्राम हुए हैं, उनकी शुरुआत हम और आप जैसे ही किसी साधारण व्यक्ति के Decision से हुई है कि मुझे ये गुलामी मंजूर नहीं है। जब एक Decision में, दृढ़ निश्चय में इतनी शक्ति होती है कि देश आज़ाद हो सकते हैं, तो सही Decision से हम अपनी परेशानियों से भी आज़ाद हो सकते हैं। तो सवाल ये है कि हम दृढ़ निश्चय कैसे लें जो हमारी जिंदगी बदल दे।
How to take strong decision. दृढ़ निश्चय के 5 पहलू हैं। पहला, डेफिनेटनेस ऑफ पर्पस। दूसरा, कन्विक्शन और फेथ। तीसरा, करेज। चौथा, कमिटमेंट और पांचवा, डेफिनेट प्लान और एक्शन। शुरू करते हैं डेफिनेटनेस ऑफ पर्पस, यानी जीवन में क्या मायने रखता है। एक आदमी है जिसे मिठाई बहुत पसंद है, इतनी ज़्यादा पसंद है कि वो हाई शुगर का मरीज है। एक दिन डॉक्टर ने कहा, पेशेंट महोदय, अब मिठाई और बच्चों में से एक चुन लो। अब शक्कर खाओगे तो तुम्हारे बच्चे अनाथ हो जाएंगे। पेशेंट जानता है कि अनाथ बच्चों का जीवन कितना कठिन हो सकता है। शक्कर का स्वाद या पिता की जिम्मेदारी। इस एक सेंटेंस में उस इंसान को क्लियर हो गया कि अब मेरे जीवन में क्या मायने रखता है। उस पल के बाद उस इंसान का दृढ़ निश्चय हो गया और शक्कर का ऑप्शन ही खत्म हो गया। जब आपके जीवन में इस तरह पर्पस क्लियर या डेफिनेट होता है तो आपको स्पष्ट होता है कि जीवन में क्या ज़रूरी है, आराम, स्वाद, मज़ा या बेहतर भविष्य बनाना। तो आपके लिए Decision निभाना स्वाभाविक हो जाता है। Napolean Hill कहते हैं कि दुनिया की आदत है उन लोगों के लिए जगह बनाने की जिन्हें पता है कि वो कहाँ जाना चाहते हैं, जिनके पास डेफिनेट विजन है। ऐसे ही लोगों के लिए दुनिया अपने आप रास्ता बनाती है। दृढ़ निश्चय का दूसरा पहलू है कन्विक्शन और फेथ। Napolean Hill कहते हैं कि मैं जो भी लक्ष्य सोच सकता हूं, जो भी विजन देख सकता हूं, उस पर विश्वास कर सकता हूं, तो लक्ष्य को पूरा भी कर सकता हूं। Whatever the mind of man can conceive, believe, it can achieve. अपने मन और विचारों की शक्ति को समझने से, अनुभव करने से ही कन्विक्शन पैदा होता है। आप समझने लगते हो कि आपको सपने इसलिए आते हैं क्योंकि आप उन्हें पूरे कर सकते हो। जिनमें ऐसा कन्विक्शन होने लगता है वे अपने मन, बुद्धि, will power का पुरजोर इस्तेमाल कर सकते हैं। Decision का तीसरा पहलू है करेज, कठिन Decision लेने का साहस। क्रांतिकारी को अंदर से पता होता है कि गुलामी की कितनी बड़ी सजा है। हमारे कोई मानवीय अधिकार नहीं है, घर में माँ और बहन भी सुरक्षित नहीं है, आने वाली जनरेशन भी गुलामी में ही जिएंगी। गुलामी की कीमत समझते ही क्रांतिकारी में इतना साहस आ जाता है कि वो मरने के लिए भी तैयार हो जाता है। वो आज़ादी और कुर्बानी के लिए दृढ़ निश्चय कर लेता है। उसी तरह जब इंसान को रियलाइज होता है कि मेरे Decision ना लेने की कितनी बड़ी कीमत है, तो उसमें कठिन से कठिन कदम उठाने का साहस आ जाता है। Napolean Hill कहते हैं कि भयमुक्त इंसान में गजब की ताकत आ जाती है। उसका मन दूसरों के मन को इन्फ्लुएंस या प्रभावित करने लगता है। ऐसे इंसान को रोकना असंभव होता है, क्योंकि स्पिरिचुअल पावर फेलियर नहीं जानती। दृढ़ निश्चय का चौथा पहलू है 100% commitment to pay the price.
निश्चय करते ही इंसान कमिट करता है, खुद से वादा करता है कि अब मैं पीछे नहीं हटूंगा। वादा निभाने के लिए मैं अनकंफर्टेबल होने को तैयार हूँ, कष्ट सहने को तैयार हूँ, गलती से सीखने को तैयार हूँ। शुरू में रिजल्ट नहीं आएंगे तो भी मैं खुद पर विश्वास करने को और विजन बनाए रखने को तैयार हूँ। आखिरी स्टेप है डेफिनेट प्लान और एक्शन। Napolean Hill कहते हैं कि अपने लक्ष्य को पूरा करने के लिए एक डेफिनेट प्लान बनाओ और अपने प्लान के पहले स्टेप पर तत्काल काम शुरू करो, चाहे आप तैयार हो या नहीं, पर शुरू करो। यही डर, अविश्वास और दर्द को पार करने की कीमत है जो आपको चुकानी है। Napolean Hill कहते हैं ये कोई रहस्य नहीं है, ये कोई खास सीक्रेट मेथड नहीं है, ये आपके मन और पूरे यूनिवर्स के नियम है। ये दृढ़ निश्चय की ताकत हम सब में होती है। अभी इसका प्रयोग करो। कई दिनों से जिस चीज़ पर काम करना है उसका दृढ़ निश्चय करो और अभी शुरू करो। समरी, हम दृढ़ निश्चय का एग्जाम्पल देखते हैं। एकाग्रता का दृढ़ निश्चय। लोग कहते हैं कि आज के समय में इतना डिस्ट्रैक्शन और स्टिमुलेशन है कि हम एक जगह कंसंट्रेट नहीं कर पाते। एकाग्रता का ना होना आपके दृढ़ निश्चय ना होने के कारण है। सबसे पहले डेफिनेटनेस ऑफ पर्पस। खुद से रियलाइज करो कि बिना कंसंट्रेशन के आपका कोई करियर नहीं है। आप कुछ भी ठीक से नहीं कर पाओगे, हमेशा साथियों के सामने कमजोर बने रहोगे। इसलिए पहचानो कि आपके जीवन में कंसंट्रेशन कितना मायने रखता है। दूसरी बात है कन्विक्शन। हर महान व्यक्ति ने अपने अनुभव से कहा है कि हर इंसान के पास महान शक्ति का भंडार है, यानी हर किसी में एकाग्रता विकसित करने की शक्ति होती है। तीसरी बात करेज। कंसंट्रेशन ना होने की कितनी बड़ी सजा है। जो मेरे पास टैलेंट है मैं उसे कभी पूरी तरह यूज नहीं कर पाऊंगा, कभी खुद से खुश नहीं रहूंगा। अलर्टनेस ना होने के कारण मैं नेगेटिव थॉट पैटर्न्स और डिप्रेशन का शिकार भी हो सकता हूं। इसलिए डिसाइड करो कि मैं कभी अपने मन को नहीं कोसूंगा, बड़े आराम से अपना ध्यान सांस या काम पर लाता रहूंगा और कम से कम इतनी एकाग्रता ज़रूर विकसित करूंगा कि जब भी ज़रूरत पड़े मैं 1 से 2 घंटे एक जगह शांति से बैठकर काम कर सकूं। चौथा पॉइंट है commitment to pay the price. Concentration विकसित करने की क्या कीमत है? मैं मेहनत और थकान की कीमत चुकाने को तैयार हूँ। मैं बार बार फ्रस्ट्रेट होने को तैयार हूँ। मैं सीखने को तैयार हूँ। मैं कंसंट्रेशन हर हालत में विकसित करूँगा। 5, simple definite plan plus action. मैं हर दिन सुबह उठकर पहले ध्यान या प्राणायाम करूँगा, फिर 4 घंटे एकांत में पूरे फोकस से काम करूँगा या पढ़ूंगा, और 2 महीने हर दिन मैं ऐसा करूँगा। दोस्तों, इस तरह Decision लिया जाता है। जब आपके पांचों बॉक्सेस पे टिक होते हैं तब Decision लिया जाता है।
अगर आप Decision लेने में अटक रहे हो तो इस वीडियो को दोबारा देखो जब तक आपको हर एक चीज़ क्लियर ना हो जाए। दोस्तों, आप 30 दिन के चैलेंज पर भी Decision लेके उसे अभी शुरू कर सकते हो। ये खुद को समझने का और चैलेंज करने का बेहतरीन तरीका है। वीडियो देखिए और तत्काल खुद को बदलने वाला 30 दिन का चैलेंज शुरू कीजिए। 30 दिन बाद हम भी चैलेंज दोबारा शुरू करने जा रहे हैं। आप अभी से शुरू कीजिए और हमको दोबारा बीच में ज्वाइन कर लीजिए। और याद रखिए, आपके समय से कोई वीडियो, कोई ऐप, कोई न्यूज़ कीमती नहीं है। मैं काम के किस्से लाता रहूंगा। हिम्मत, हरकत, होशियारी, hum jeetenge.